हमारा अ, कितना शक्तिशाली है और जो अभी समय चल रहा है, क्योंकि समय भी अनसर्टनटी का है ना। अनसर्टनटी शरीर की अनसर्टनटी, बीमारी की अनसर्टनटी, फिर जो भी ना बिजनेस की भी अनसर्टनटी और सम हाँ नेचर की, संबंधों की, इन अ वे <clears throat> सब अनसर्टनटी है। लेकिन अनसर्टनटी में भी हमारी रक्षा, अनसर्टनटी में तो इमीडिएट रिस्पॉन्स होता है वो डर का होता है, <clears throat> इनसिक्योर फील करते हैं। तो ऐसे डर के फीलिंग्स बाबा कहते हैं आप बच्चों को बिल्कुल हो नहीं सकते। जो डीप इनसाइड डर, तो उसके लिए तीन बातें बाबा हमेशा कहते हैं कि क्या चीज हमें हमारी रक्षा करेगा। सबसे पहले हमारी आत्म अभिमानी स्टेज, जितनी आत्मा समझ कर आत्मा की फीलिंग है। आज बाबा ने कितना अच्छा कहा, आत्मा की फीलिंग एक है, आत्मा आत्मा भाई भाई, वो तो चलो बहुत कॉमन है, लेकिन उस वो आत्मा है, इसकी फीलिंग क्या है। भ्रुकुटी में देखना एक अलग बात है कि चलो वो आत्मा है, लेकिन आत्मा है फील होते ही न्यारापन फील होगा कि उसके संस्कार अपने हैं, इसके संस्कार अपने हैं। टू सिबलिंग्स में भी एकदम न्यारापन, कभी भी कंपैरिजन नहीं होगा। इसको कहेंगे आत्मिक स्थिति। हम जब भी एक दूसरे से कंपेयर करते हैं तो क्या सोच के करते हैं, अरे मैं तो कभी नहीं करती हूँ, मेरे संस्कार तुम्हारे में नहीं आए। बच्चे के लिए माँ करते हैं पेरेंट्स, या भाई उस ये भाई को देखो वो भाई को, कंपैरिजन संस्कारों में या किसी भी वे से ये फील करना माना ही आत्मिक स्थिति नहीं है। तो आत्म अभिमानी स्थिति इतनी सोल कॉन्शियस स्टेज है कि आत्मा है, आत्मा होते ही यूनिकनेस है, उसके पूरी अलग रहेगा। और दूसरा वो आत्मिक अभ्यास अर्थात ही वो संबंध की फीलिंग नहीं है। हाँ, ये आत्मा है, उसका रिस्पेक्ट है, संबंध के कारण रिस्पेक्ट नहीं है सिर्फ, या संबंध के कारण अटैचमेंट नहीं है। ब्रह्मा बाबा का जो था अभ्यास आत्मा का, कि बाबा फोटो सब जो बच्चे की है, जसोदा माँ की है, फोटो रखते थे और उसकी भ्रुकुटी में देखते थे कि ये देखो ये आत्मा है, ये आत्मा है, आत्मिक फीलिंग। और कितनी पावरफुल बाबा की ये आत्मिक दृष्टि थी कि वो आत्मा को भी कभी भी, जिसको कल तक पति समझती थी और आज वो उसको फादर समझे। कितनी बड़ी बात, और कितना स्ट्रॉन्ग हार्ट चाहिए उसके लिए, एकदम बाबा समझे उसको। और फिर और उस उन्होंने भी कैसे, उनकी भी देही अभिमानी आत्मिक स्थिति और देही अभिमानी। जब बाबा को, जसोदा को, जसोदा माँ को सब मधुबन में पाकिस्तान से आए और मधुबन में सेवा बांटी गई, सबको पूछा गया, तो जसोदा माँ ने जो सेवा ली वो कौन सी थी कि अ, बर्तन मांजना और झाड़ू करना। मतलब बाबा को आश्चर्य लगा कि आपने ऐसी कैसी सेवा ली। बोला मुझे पता है कि मुझे ये कि मे, मेरा कौन है, मतलब बाबा का यज्ञ है और बाबा तो मेरे से कनेक्टेड है, मुझे ये देह अभिमान मिटाना है। तो उसका भी अपना पुरुषार्थ आत्मिक स्वरूप का क्या था। तो जहाँ आत्मिक स्वरूप होगा वहाँ देही अभिमानी स्थिति ऑटोमेटिक होगी। देही अभिमानी जो देह अभिमान क्या है, मैंपन ना, मैं ये नहीं कर सकता। तो आत्मिक आत्म अभिमानी स्थिति, बाबा ने एक बार कहा था कि अगर आप आत्म अभिमानी फीलिंग में रात की 12 बजे भी जंगल से निकलेंगे, आपको और अगर और डाकू भी आ जाए आपके सामने, बाबा और उस समय आत्मा समझ के बाप को याद किया तो तुम्हारी रक्षा सर्टन है। ये बाबा के साकार महावाक्य। <laughs> आत्मिक स्थिति में इतना बल है, अर्थात मैं आत्मा हूँ ये फील करना ही हमारे में हमारी पूरी रक्षा का कवच है। मैं आत्मा हूँ, मैं शरीर हूँ, सारा डर का कारण है, तो ऑब्वियसली मैं आत्मा हूँ, सारे बल का कारण है। और दूसरा है पवित्रता। तो एक है आत्मिक अभिमानी स्थिति, दूसरा प्योरिटी। बाबा ने हमेशा कहा है प्योरिटी तुम्हारी सबसे बड़ी सिक्योरिटी है। जितनी पवित्रता उतनी सिक्योरिटी। और पवित्रता ब्रह्मचर्य की बात नहीं, वो तो हमारी प्राइमरी फीलिंग है, लेकिन बाबा ने कितना पावरफुल कहा था आज के कुछ मैं समझती एक सात आठ महीने पहले के महावाक्य है, फोर्थ पेज में बाबा के, अ, अ, बाबा ने कहा कि बच्चे इस अंतिम जन्म में एक जन्म बाबा आपसे पवित्रता की भीख माँगता है। बच्चे पवित्र रह, रह, रहो, पवित्र रहकर इस बूढ़े बाबा की दाढ़ी की लाज रखना। <clears throat> कितना वो इमोशनल स्टेटमेंट था जब, अ, जो जब हमने पढ़ा बाबा का। तो बाबा पवित्रता अर्थात कितनी, अ, प्योरिटी, प्योरिटी ऑफ हार्ट बोलते हैं ना, इसलिए तो जिसमें विकारों का भी नामो निशान नहीं, इतनी आत्मा की पवित्रता आत्मा की सुरक्षा है। जब स्वयं और वो पवित्रता में स्नेह, पवित्र आत्मा का जो स्नेह होगा ना, वो अटैचमेंट से बियॉन्ड होगा, वो हमें डिटैच करता है। अपवित्र आ-, अपवित्रता से जो स-, स्नेह है वो स्नेह नहीं रह के अटैचमेंट हो जाता है, इसलिए वो डर रहता है, इसलिए वो इनसिक्योरिटी रहती है। और क्योंकि पवित्रता स्वयं में है तो वो स्नेह सदा भी रहता है।
और सदा शुभ भावना से भरपूर भी होता है। ब्रह्मा बाबा का जो स्नेह था बच्चों को, खजूर बाबा जब बाबा जो खिला, जब बच्चों को रोज रात को खजूर होता है ना, उसकी गुठली को निकाल के उसके अंदर देसी गाय का घी भर के एक एक बच्चे को गोद में लेके खिलाते थे। प्रिंसेस की तरह भी पालना होती थी। दादी कहते प्रिंस प्रिंसेस की भी कहाँ इतनी पालना हो सकती है। ऐसे बाबा की पालना हर बच्चे के लिए, और वो चौदह साल। और फिर जब बेगरी पार्ट आया तो ऐसे बच्चे एक एक करके जाते गए। अब जस्ट इमेजिन, इस तरह से करने के बाद जब वो जा रहे हो, जैसे रोज, क्योंकि यज्ञ में होता नहीं था, तो जिनका इतना यज्ञ से जुड़ाव नहीं था तो वो सोचते थे कि बाबा हम जॉब करने जाए, जैसे नारायण दादा is one of them. बाबा कहते थे ठीक है बच्चे, भल बच्चे जाओ। बाबा विदाई के समय भी उतना ही प्यार से उन आत्माओं को विदाई देते थे, जैसे कि मतलब बहुत अच्छे से। इसलिए वो बच्चे बाहर जाके भी क्या कहे कहे जो, जो भी गए बाहर, बोला मेरे अपने संस्कारों के कारण मैं नहीं चल सका। ये हमारी कभी भी बदनामी क्यों होती है? क्योंकि कुछ ना कुछ हमारा कंट्रीब्यूशन होता है, चाहे वो मैग्नीफाई कर देते उस जो भी प्रोसेस होता है हमको छोड़ के जो जाता है। बाबा की कभी भी जो भी गए बाहर, बाबा की कभी भी बदनामी नहीं की। बाबा ने इतने प्यार से बच्चे को भेजा इस तरह से। इसलिए जो तो वो एक बच्चा आया था, आ, मतलब कुछ समय, मतलब बाबा से बहुत, कोई सेंटर का बच्चा था, बाबा से बहुत जल्दी समीप हो गया, तो सॉर्ट ऑफ बाबा का राइट हैंड भी हो गया, बहुत अच्छा बाबा के साथ। फिर माया आ गई, माया का तो कोई दरवाजा सदा ओपन ही होता है, और फिर वो छोड़ के चला गया बाबा को। तो बाबा ने फिर बाद में एक बच्चे से, एक बहन से पत्र लिखवाया।
तो और उस समय ये वो गीत आया था ना, कोई जब तुम्हारा हृदय तोड़ दे, तड़पता हुआ दिल जब तुम्हें छोड़ दे, तब तुम मेरे पास आना प्रिय, मेरा दिल मेरा दर खुला है, खुला ही रहेगा तुम्हारे लिए।
हमारे लिए।
ये बाबा ने लिख के उस बच्चे के नाम पे ये पत्र भेजा। इतना समीप, इतना केयर करने वाला बाबा भी उससे उतना, अ, मतलब बाबा ने भी जैसे किया, लेकिन फिर भी अंदर शुभ भावना नहीं गई। शुभ भावनाओं का सागर, तो जितनी प्योरिटी होगी ना, हमारी शुभ भावना कभी भी जाएगी नहीं। शुभ भावना वहां चली जाती है जहां स्वार्थ होता है। हम्म, ऑटोमेटिक चला गया ना, ऐसे करता है, ऐसे तो मेरे लिए ऐसे बोला उसने, हम्म, मैंने इतना अच्छा किया उसके लिए, फिर मेरे लिए ऐसे बोला। तो ये जो शॉर्ट लिव्ड हमारी भावनाएं होती है, इमीडिएटली चेंज हो जाती है बदले की भावना, क्योंकि पवित्रता की परसेंटेज में कमी है। जितनी प्योर होगी ना आत्मा, पवित्रता उसमें, इसलिए बाबा ने क्यों बाबा मुरली में कहते हैं 95% कोई गलत करे और 5% उसमें अच्छाई हो, तो भी तुम उसके अच्छाई को एनकरेज करो। पहले फोकस उसके 5% पे करो और 95% की जो बात है उसको समय और स्वरूप को देखकर बात को बताओ। तो ये इतनी शुभ भावना कब हो सकती है? जब मेरे अंदर वो कोई स्वार्थ नहीं होगा। स्वार्थ डजंट मीन कोई कैश और इसका ही होता है, लेकिन मैंने तो ऐसा सोचा ही नहीं था इस तरह से ये कर लेगा। तो सोचा मतलब ये एक्सपेक्ट कर रहे थे ना कि इतना, ये मैं इतना कर रहा हूं मतलब ये इतना तो मेरे लिए करेगा। तो बाबा की ये जो निस्वार्थ स्टेज थी, उसका मूल कारण था बाबा की प्योरिटी, पवित्रता। वो, वो पवि तो बाबा आत्मा परमधाम से कैसी आई? ऐसी पवित्र आई थी, अर्थात इसमें कोई भी दाग नहीं था वो आत्मा, और ऐसे पवित्र जाना है। और तीसरा है दुआएं, हमारी रक्षा कवच।
जितनी दुआएं हैं, और पवित्रता में एक और बात है कि जितनी पवित्रता है ना उसको टचिंग बहुत अच्छी होगी। बाबा हमेशा कहते, बाबा ऐसी आत्माओं को अमृत वेले जरूर टच करेगा, या बाबा की टचिंग होगी जरूर। तो वो एक बार एक भाई कच्छ भुज में जो हुआ था, अर्थक्वेक हुआ था, तो एक भाई था बहुत ज्ञान में चलता था और अच्छा, इतना पाव शक्तिशाली था, पूरे के पूरे परिवार वाले उसके अगेंस्ट में, एक भी सहयोगी नहीं, ऑलवेज अगेंस्ट में। इसके बावजूद एकदम निश्चय बुद्धि होकर चलता रहा। तो जब ये तीन दिन से उसको बहुत ख्याल आ रहा था, बाबा की स्ट्रांग टचिंग हो रही थी कि कुछ होने वाला है, कुछ होगा। तो जिस दिन होने वाला था तो उस दिन तो और बाबा की बहुत पावरफुल टचिंग थी, तो वो मुरली सुनने गया और वापस आया, और साढ़े आठ बजे जैसे ही आया तो उसको बाहर से ही रड़िया मारने लगा, बाहर निकलो, मतलब चिल्लाने लगा सब परिवार वालों को, बाहर निकलो बाहर निकलो। अब वो वैसे ही अगेंस्ट में थे, मतलब आ गया अभी वापस ओम शांति ओम शांति से, वहां कुछ सिखा के आए होंगे और ये ऐसे चिल्लाने लगा। तो उसकी माँ ने फिर कहा कि अरे बेटा इतना बोल रहा है तो चलो निकल जाओ बाहर। और वो बाहर सभी निकले, दो मिनट के बाद वो अर्थक्वेक आया, और वो अर्थक्वेक ऐसे आ रहा था, एक होता है ना धरती फटती है, तो कच्छ भुज वाला जो अर्थक्वेक था वो उसमें लहरें वो नहीं होती है वेल्स में लहरें आती है, तो ऐसे लहरें से उठ के फिर वो जमीन ऐसे करी और फिर बड़े बड़े अपार्टमेंट्स गिरे, तो वो उसका अपार्टमेंट गिरा जस्ट दो मिनट के बाद। तो जहां पवित्रता होगी ना एकदम हर बात में पवित्रता, जेस्चर्स में, हाव भाव में, मतलब कोई भी तरह से कोई आत्मा मेरे प्रति कोई दूसरे दृष्टि न दे, ये भी मेरी प्रोटेक्शन है। क्योंकि जैसे जैसे दूसरा का इन्फ्लुएंस होगा ना, मेरी पवित्रता कम होती जाएगी ऑटोमेटिकली, हमको पता नहीं चलेगा। तो बाबा प्योरिटी अर्थात विकार, कोई भी तरह का इन्फ्लुएंस होगा, क्रोध कोई कर रहा है मुझे इन्फ्लुएंस हो गया, मेरी पवित्रता की कमी है। तो ये प्योरिटी हमारी इस तरह की रक्षा कवच। और तीसरा है दुआएं।
जितनी दुआएँ उतना हमारा प्रोटेक्शन है। इसलिए आशीर्वाद जाते समय कभी भी जर्नी में हमेशा पहले होता था ना, बड़ों को प्रणाम करते हैं, तिलक लगाते हैं विजय का, क्योंकि जा रहे हैं बाहर तो प्रोटेक्शन की जरूरत है। तो प्रोटेक्शन के लिए हम आशीर्वाद अर्थात दुआएँ, जितनी आत्मा में दुआओं का स्टॉक होगा ना, उतना आत्मा पावरफुल होगी, भरपूर होगी। ये जो इतना कुछ होकर भी खाली खालीपन क्यों लगता है आत्मा के अंदर? क्योंकि आत्मा के अंदर दुआओं का स्टॉक नहीं है। और दुआएँ एक बार ये हिस्ट्री हॉल में विश्व रतन दादा, तीन दादा थे, विश्व किशोर, विश्व रतन और चंद्रहास दादा यज्ञ में। तो विश्व रतन दादा जो जापान शुरू में जो सेवा पे गए थे ना, फर्स्ट फॉरेन कंट्री का जो विजिट था, तो विश्व रतन दादा और जानकी दादी का आपस में रूह रिहान चल रहा था। तो दादी ने पूछा, विश्व रतन दादा जब योग में बैठते थे तो इतना अमृत वेला साढ़े तीन से पौने पांच ऐसे बैठते थे कि पलक भी नहीं झपकती थी उनकी, इतनी एकाग्र। हाँ, यहाँ तो आँखें खोल के ही यज्ञ है, पूरा योगी है। आँखें बंद करके योग करना ये योगी नहीं है। और पलक भी नहीं झपकती थी और एकदम जैसे कोई मूर्ति बैठी हो। तो हिस्ट्री हॉल में बीच में जैसे दादी वादी हो, पालू दादी इधर, विश्वरतन दादा एक तरफ भाई होता है, एक तरफ बहन होती है, तो बैठते थे। तो दादी ने पूछा, दादा आपका योग इतना पावरफुल कैसे है? तो दादा ने एक ही उत्तर दिया कि मैं अपने जीवन में कोई भी ऐसा कर्म नहीं करता हूँ जिससे किसी को संकल्प चले। <laughs> ये मेरा शक्ति का रीजन है। <laughs> मैं कोई भी ऐसा कर्म नहीं करता हूँ जो किस जिससे किसी को जिस हाँ, कोई संकल्प चले। दिस इज कॉल्ड दुआ। अगर मेरे कारण अनेकों को संकल्प चलता रहता है, चलता रहता है, तो ये मेरा स्टॉक कम होता जाता है अननोइंगली।
और ये स्टॉक, मेरा स्टॉक, ये स्टॉक जो है ना दुआओं का, पवित्रता का, ये हमारी भरपूरता का कारण है। क्यों सेटिस्फेक्शन होता है बाबा के बच्चों में? ये स्टॉक है, वो ऑटोमेटिक आपको फुल रखेगा और फिर वो मदद करता है, योग में मदद करता है। इतना पावरफुल। डर में मदद करता है, मतलब निडरता फील होती है क्योंकि भरपूर है ना, स्टॉक है ना। तो ये है शक्ति दुआओं की। अज्ञान काल में भी दुआओं से कितनी बड़ी पावर। तो एक भाई है ना, हमारा सूरत में सेंटर है, तो वो एकदम सेंटर के नजदीक रहता है, वैसे कनेक्ट आता जाता रहता है, कोर्स वोर्स कुछ नहीं किया है, पर उसकी एक नेचर थी कि रोज सुबह अ, मतलब अ, गर्मी के दिनों में और वैसे भी ना पानी लेकर बैठता था रास्ते में, और आने जाने वालों को ठंडा बर्फ के ऊपर बुला बुला के प्यार प्यार से पानी पिलाना, दो घंटा ये सेवा करना रोज करता था। तो वो बता रहा था अपना एक्सपीरियंस कि 20 साल से मैं रोज करता हूँ, मुझे अच्छा लगता है पानी पिलाते हैं लोगों को, राह राहत मिलती है, मुझे बहुत खुशी होती है। अब अज्ञानी है तो उनको यही सेवा लगती है। तो एक बार वो बता रहा था कि वो अपना वो वेगन आर कुछ था, ड्राइव कर रहे थे, चार लोग बैठे थे, वो खुद ड्राइव कर रहा था, जा रहे थे, हाईवे होता है ना वहाँ बड़ौदा हाई वो जैसे, अ, तो वो हाईवे बड़ौदा से जा रहा था, एकदम हाईवे पे था, उसका राइट साइड में था, स्लो लेन में, तो उसके पीछे की एक लग्जरी बस आ रही थी, तो बड़ी सारी मोटी सारी वो, और ये तो छोटी, तो थोड़ा सा ऐसे धक्का लगा। अब वो फाइबर की तो गाड़ी होती है पूरी, धक्का लगते ही वो ऐसे गिरी, फिर ऐसे गिरी पूरी, मतलब पूरी उल्टी हो गई फुल। और अब बस फिर तो लोग जमा हो गए, ये फिर गैस कटर करके वो निकालना पड़ा, निकालना पड़ा क्योंकि ऐसे तो, तो एक जो था उसमें से ऑन द स्पॉट डेड, और एक जो है उसको बहुत ज्यादा इंजरी हुई, एक को थोड़ा और कम मतलब इंजरी हुई। और इसको जब निकाला, मतलब तो अच्छे से ऊपर निकल के आया। वो लोग उसको ऊपर से नीचे देखे, वो भी देखे, कहते वो जैसे वो छीलने कुछ छील जाती है ना वो खरोच, बोले उतना तक खरोच नहीं आया, इतना ऐसे वो निकला। <laughs> क्या था? <laughs> हाँ हाँ, दुआओं का स्टॉक हमें बहुत मदद करता है, जो हमको पता भी नहीं चलता है, स्टॉक भरता रहता है। और ये दुआएँ, वो तो चलो फिजिकल है तो, लेकिन बाबा तो हमको कौन सा दुआएँ, हम्म, कि कोई भी मेरा संकल्प न चले, ये लेवल तक हम दुआएँ इकट्ठे कर सकते हैं। खाली वो तो पानी पिलाना वो एक तरह का है, लेकिन क्योंकि उनको और तो पता नहीं है ना कि दुआएँ और भी ऐसे भी हो सकती। तो जितना ये दुआओं का स्टॉक है उतना आत्मा ऑटोमेटिकली उसका रक्षा का कवच बनता है। और जितनी हमारी रक्षा गारंटेड है उतनी आत्मा मतलब नीडर रहती है और शक्तिशाली रहती है, सर्टन रहती है, होता है ना। तो ये है शक्ति। तो क्या करना है? समर्थी स्वरूप। तो जितना हमारा समर्थ स्वरूप होगा ना, ये तीनों पावर होगी, आत्मा ऑटोमेटिकली उसका सुरक्षा कवच गारंटेड। ऐसे कितने सारे एग्जाम्पल्स हैं जहां ये सुरक्षा का कवच उस आत्मा को फील होता है। तो बाबा कहते हैं इसलिए क्या करना है, समय के अकॉर्डिंग ये देखो, ये स्टॉक मेरे पास कितना है, ये बैंक बैलेंस है, लेकिन ये बैंक बैलेंस भी कितना है हमारा। जितना ये बैंक बैलेंस होगा ना, आत्मा बहुत निडर होगी। बाबा क्यों कहते बच्चे सेवा करे, सेवा करे, बैंक बैलेंस जितनी आत्मा मेरे लिए इंस्पिरेशन लेगी मेरे से, हम कुछ सेवा करते हैं या कुछ ऐसे कर्म करते हैं, इंस्पिरेशन मिलती कि अच्छा ऐसे, तो वो आत्मा कितना अच्छा संकल्प चलाई मेरे लिए, ये संकल्प मेरा ऐड हो गया, मेरा स्टॉक में ऐड होता गया, ऐड होता गया। एंड वाइसा वर्सा, जितना संकल्प चलाते गए मेरे लिए वो माइनस होता गया। मैं क्यों मैं, मैं हमेशा देखती हूँ छोटे बच्चे आजकल यंगस्टर्स एक इतनी सी रेड लाइट देख के भी इरिटेट हो सकते हैं। उनके अंदर इतना भी पेशेंस की बात नहीं है, असंतुष्टता इतनी है कि रेड लाइट उसको असंतुष्ट कर देती है, क्योंकि खाली है ना पूरा। कितनी बातों से कितनों के संकल्प चलाते रहते हैं, तो वो आत्मा उतनी खाली होती जाती। तो कभी भी हम ये नहीं सोचे कि अरे पता नहीं इसके पास बहुत है ना, लेकिन अगर वो बहुत संकल्प चला रहा है बहुतों का, तो वो आत्मा बहुत खाली होती जा रही है। ये है सुरक्षा कवच।